बरसाद में बरा कॉम्प्लेक्स बेस्मेंट में पानी और समाजिक तत्वोका भी बोल बाला सागवडा डुंगरपूर जिले के सागवडा नगरपाली का अन्तरगत बेखा बाई कॉम्प्लेक्स की तस्विरें बरसाद के मुसम में बड़ी खतरनाक दिखाई देती हैं पूरी बिल्डिंग का पानी पारकिंग के अंदर भर जाता है और निकासी नहीं होने की वज़र से कॉम्प्लेक्स में व्यापारी अपने आपको असुर्गशित में हसुस कर रहे हैं वहीं दूसरी तरब देखा जाये तो इस कॉमप्लेक्स में असमाजिक तत्को का भी शाम होते ही बुलबाला शुरू हो जाता है शराब की बोतलों से लगा कर और भी कई अनेतिक कारे इस कॉमप्लेक्स में होते हैं पारकिंग को बंद कर दिया गया है जिसके वज़र से कितना पानी बैसमेंट में बरा हुआ है नजर भी नहीं आ रहा ना तो इस तरफ प्रसासन ज्यान दी रहा है और ना कॉमप्लेक्स का मालिक इस कॉमप्लेक्स में रहने वाले व्यापारी और लोग राम भरो से अपनी जिन्दगी चला रहे हैं जैसे कि आप देख रहे हों कि यह बारिश के टाइम में हर बार यह भार यहुग। Cornishvy पनी से लबालब भर जाता है। तो हर बार लोग ऐसे परिशान हो रहे हैं और इसी टाइम में सब परिशान होते हैं। आप देख रहे हो जैसे की कितना पानी बढागा हुआ हम को इधार से अधर जाने में बहुत म्यों मीडर को रहे है से ऐसे वृबले में से बसला ह निक्राण से थेट स्याइन बहुत पल्लोर कंनीयों यह मुषू से नीचे टक पानी आरा से पान न। समाजिक तत्व पूरा दिन में भी गुंते रहते हैं रात को तो आप देख सकते हो यहां के कितनी बोटले पड़ी हुई है दारू की और नीचे भी अंदर ग्राउंड तो पैक कर दिया है उसमें भी गंदगी और सब बहुत सरी चीज़े ऐसी भरी हुई है उसके बाद भी प कर दिया है तो बारिश का पानी न कहीं जहां पा रहा है इच में ही रुका हुआ है कॉंप्लेक्स में पानी पूरा अब नीचे जाएगा और कहां जाएगा है और पार्किंग को बन कर दिया गया है और ऑप्शन कुछ है नहीं पानी निकलने का सागवड़ा लाइव न्यूज जिहां लेटेस्ट खबर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए धन्यवाद